हेलो एवरीवन, exam warrior में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है कि हम लोग BPSC द्वारा पूछे गए प्रीवियस ईयर प्रश्नों को कर रहे थे। इसके पहले की वीडियो में हमने विश्व के भूगोल के प्रश्नों को किया था। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज चैनल पर जाके देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम भारत के भूगोल के प्रश्नों को देखेंगे। दोस्तों, यह वीडियो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, भारत विस्तृत है, यानी भारत का विस्तार इसमें पूछा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखते हैं हम, भारत की मुख्य भूमि का विस्तार उत्तर पूर्वी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांशों तक तथा अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतरों के मध्य है। ये ध्यान रखिएगा, ये आपका क्या है, ये आपका अक्षांशीय विस्तार है, ये अक्षांशीय विस्तार है, और ये क्या है, ये दोनों आपका क्या है, देशांतरीय विस्तार है। इंपॉर्टेंट, इसको जरूर ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम में पूछा गया है। अगर पूछा जाए भारत जो है किस गोलार्ध में है, तो भारत आपका उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, और कर्क रेखा भारत के लगभग बीचों बीच से होकर गुजरती है। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है। यह भी पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का कितना है, तो दो दशमलव चार प्रतिशत है, परंतु इसकी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संपूर्ण मानव जाति का सत्रह परसेंट जनसंख्या। देखिए उन्नीस सौ चौरानवे का है इसलिए सत्तर, सत्रह है, लेकिन वर्तमान ध्यान रखिए वर्तमान कितना है, तो सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत है। ठीक है, सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारतीय प्रमाणिक समय यानी I S T एवं ग्रीनविच माध्य समय जी एम टी में अंतर पाया जाता है। ग्रीनविच यानी जीरो डिग्री, जीरो डिग्री देशांतर की बात कर रहा है, और साढ़े बयासी डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री आपका क्या है, ये भारतीय मानक समय रेखा है, भारतीय मानक समय रेखा। इन दोनों के बीच जो है कितना अंतर पाया जाता है, तो साढ़े पांच घंटे का अंतर पाया जाता है। ऑप्शन बीस का राइट है। ध्यान रखिए यहाँ पे प्लस होगा, क्योंकि ये पूर्व की तरफ जैसे जैसे हम ग्रीनविच से पूर्व की तरफ जाते हैं वो क्या होगा, आगे बढ़ता समय, तो ये आपके प्लस पांच घंटा होगा। ठीक है, साढ़े पांच घंटा। ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा। प्लस जरूर ध्यान रखिएगा। भारतीय मानक समय साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर से लिया जा रहा है, या देशांतर रेखा प्रयागराज मिर्जापुर से गुजरती है। भारतीय मानक समय रेखा ग्रीनविच माध्य समय से पांच घंटा, साढ़े पांच घंटा आगे है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, हुंडरू प्रपात निर्मित है। हुंडरू जो जलप्रपात है किस नदी पर है ये, तो ऑप्शन सी सुवर्ण रेखा नदी पर। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर पूछा जाए किस राज्य में है, तो ये झारखंड में है। ठीक है, हुंडरू जलप्रपात रांची से 45 किलोमीटर की दूरी पर सुवर्ण रेखा नदी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई 320 फीट है, यानी अट्ठानवे मीटर है। इतना नहीं पूछा जाएगा, बस आप जो है स्टेट ध्यान रखिएगा और किस नदी पर है।
भारत की सर्वोच्च चोटी, भारत की सर्वोच्च चोटी, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा गॉडविन ऑस्टिन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर ये ऑप्शन में ना हो तो आप जो है कंचनजंगा लगाइएगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर बात करते हैं विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट सबसे ऊंची चोटी है, कहाँ पे है? नेपाल में। भारत में आपका गॉडविन ऑस्टिन है, यानी के टू जिसे कहते हैं, इसकी ऊंचाई कितनी है? 8611 मीटर और ये भारत में है। और कंचनजंगा आपका ये भी भारत में है और इसकी ऊंचाई 8598। मकालू ये आपका नेपाल में। जो आपका ये के टू है यह भारत के केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में है और इस क्षेत्र पर पाकिस्तान का अवैध कब्जा है। अगला, हिमालय में हिमरेखा निम्न के बीच पाई जाती है। हिमालय में हिमरेखा निम्न के बीच होती है, किसके बीच होती है? तो ऑप्शन ए 4300 से 6000 मीटर पूर्व, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए हिमालय के विभिन्न भागों में हिमरेखा की ऊंचाइयां भिन्न भिन्न पाई जाती हैं, परंतु औसत हिमरेखा की ऊंचाइयां उत्तरी भाग में कितना? उत्तरी भाग पर आपका 5500 से 6000 मीटर और महान हिमालय के दक्षिणी भाग पर 4500 से 6000 मीटर पाई जाती है। इसी प्रकार पश्चिमी हिमालय की अगर बात करें तो औसत हिमरेखा कितनी है? 5800 मीटर तथा पूर्वी हिमालय में आपका 4300 मीटर पाई जाती है। नेक्स्ट है हिमालय, हिमालय का पर्वत पदी प्रदेश, हिमालय का पर्वत पदी प्रदेश कौन सा है? तो आपका शिवालिक श्रेणी है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बीस का राइट आंसर। देखिए सबसे पहले कौन सा आता है? आपका ट्रांस हिमालय, उसके बाद आपका आपका महान हिमालय, उसके बाद आपका मध्य हिमालय, मध्य हिमालय के बाद लास्ट में कौन आता है? आपका शिवालिक श्रेणी आता है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ तो आपका ऑप्शन डी सेनोजोइक काल में, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए हैं, तो ये भी आपका ऑप्शन डी सेनोजोइक महाकल्प में, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। छोटा नागपुर पठार इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो छोटा नागपुर पठार तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक अग्र गंभीर है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। छोटा नागपुर पठार में विभिन्न ऊंचाइयों के पठारों का क्रम मिलता है। मध्य पश्चिमी भाग पर पाट भूमि स्थित है जिसकी ऊंचाई लगभग 1100 मीटर मिलती है। इस पठार की प्रत्येक दिशा में सोपान मिलते हैं। पठार में ढाल तीव्र स्कार्पों के रूप में पाए जाते हैं, अतः ये क्या है? अग्र गंभीर है। भारत में भू आकारों की रचना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर मनन कीजिए। पहला, इसमें संरचनात्मक दृष्टि से मेघालय पठार दक्कन पठार का ही विस्तारित भाग है, बिल्कुल आपका ये करेक्ट है, दक्कन पठार का ही भाग है ये। कश्मीर घाटी की रचना एक समभिनति में हुई है, ये भी आपका सही है। गंगा मैदान की रचना एक अग्रगर्त में हुई है, ये भी आपका क्या है, करेक्ट है। तो हिमालय की उत्पत्ति भारतीय प्लेट, यूरोपीय प्लेट तथा चीनी प्लेट के त्रिकोणीय अभिसरण के फलस्वरूप हुई है। ये आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक दो तीन आपका सही है, चौथा आपका गलत है। देखिए मेघालय पठार प्रायद्वीपीय पठार का ही भाग है, ये पॉइंट जरूर ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। कश्मीर घाटी की रचना हिमालय की समभिनति में हुई है। स्वेस के अनुसार गंगा के विशाल मैदान की उत्पत्ति तब हुई जब प्रायद्वीप के दृढ़ भूखंड ने हिमालय के दक्षिण की ओर प्रसार को रोका, तो हिमालय के उच्च वैलनों के समझ समक्ष एक अग्रगर्त पैदा हो गया। यह अग्रगर्त एक विशाल भूसन्नति की भांति था। हिमालय से निकलने वाली नदियों द्वारा लाए गए लाए जा रहे अवसादों से यह गर्त धीरे धीरे भरता रहा। बाद में इसी में विशाल मैदानों का निर्माण हुआ। इसलिए आपका कथन तीसरा सही था। हिमालय की उत्पत्ति भारतीय प्लेट और यूरो, यूरो, यूरेशियन प्लेट से हुई है। ठीक है, चीनी प्लेट का विवरण प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत में नहीं है। किससे हुई है? तो आपका हिमालय का निर्माण तो भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट से हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मेघालय पठार का अंश नहीं है? मेघालय पठार का अंश नहीं पूछ रहा है यहाँ पे, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, भुवन पहाड़ियां नहीं है, बाकी आपका गारो, खासी, जयंतिया। 2018 का ही प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट है ये, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एल्मेनाइट जो कि भारतीय तटीय रेखा के साथ व्यापक रूप से वितरित है, इस किसका खनिज है? ये किसका खनिज है? तो ये आपका टाइटेनियम का है। बीपीएससी 2022 का प्रश्न है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये टाइटेनियम। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत की तटरेखा है, तो भारत की तटरेखा देखिए, भारत की मुख्य भूमि से लगे हुए कुल तट की लंबाई कितनी है? तो आपका चौवन सौ चौवन सौ बाईस दशमलव छह किलोमीटर। मुख्य भूमि से दूर कुल तट की लंबाई आपका दो हजार चौरानवे मीटर है। भारत के संपूर्ण तटरेखा अर्थात द्वीपों के साथ कितना है? तो आपका पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर। अतः विकल्प में कोई सही नहीं है। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी तट डैश कहलाते हैं। महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में, महाराष्ट्र और कर्नाटक में जो पश्चिमी तट है वो क्या कहलाते हैं? उन्हें सह्याद्री कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है ये, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, सह्याद्री के नाम से उसे जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है। सर्वाधिक ऊंचाई में कौन सा? ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिए गए विकल्पों में नाथुला सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है। नाथुला की ऊंचाई आपका चौदह हजार चार सौ पचास फीट है। जोजिला की ऊंचाई आपका ग्यारह हजार पांच सौ अठहत्तर फीट है। रोहतांग दर्रा की ऊंचाई आपका तेरह हजार चौवालीस फीट है तथा खैबर दर्रा की ऊंचाई तो आपका पैंतीस सौ दस फीट है। परंतु भारत का सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित दर्रा यांगजी दीवान है। चूंकि विकल्प में उपयुक्त में से कोई नहीं है, अतः जो है इसका जो है ऑप्शन ई इसका राइट आंसर होना चाहिए। भारत का सबसे ऊंचा कौन सा है? तो आपका यांगजी दीवान है। ठीक है, इसमें पूछा वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है, इसको अगर हम लगाना चाहें तो नाथुला लगा सकते हैं, लेकिन बीपीएससी ने इसका आंसर ऑप्शन ई माना था। ठीक है, नेक्स्ट है, लक्षद्वीप टापू स्थित है। लक्षद्वीप इंपॉर्टेंट है, काफी चर्चा में था ये, तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, दक्षिण पश्चिम भारत में है ये, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अरब सागर में है। अब ध्यान रखिएगा इसमें जो है कुल कितने द्वीप हैं, तो इसमें आपका द्वीपों की संख्या छत्तीस है, लेकिन जो है दस पर ही लोग रहते हैं, ठीक है, बाकी सब जो है निर्जन है। मिनिकॉय शेष द्वीपों से नौ डिग्री चैनल द्वारा पृथक होता है, ये पॉइंट आप जरूर ध्यान रखिएगा। द्वीपों का समूह लक्षद्वीप हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये किससे बना है? तो ये आपका प्रवाल से बना है, प्रवाल भित्तियों से बना है ये, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? तो ये आपका अभी हमने पढ़ा छत्तीस द्वीप है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है भारत में, और यह विदर्भ जो आपने नाम सुना होगा, तो ये किसका अंग है? तो ये महाराष्ट्र का अंग है, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। विदर्भ आपका महाराष्ट्र राज्य का उत्तर पूर्वी प्रादेशिक क्षेत्र है, जिसे विदर्भ के नाम से जाना जाता है, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र वनों के अंतर्गत पाया जाता है? देखिए आपका दो हज़ार सत्रह का प्रश्न है, तो ये वन रिपोर्ट दूसरी थी, वर्तमान में ध्यान रखिएगा इसके अकॉर्डिंग डी होगा, लेकिन वर्तमान में ध्यान रखिएगा जो वन रिपोर्ट है दो हज़ार इक्कीस, इक्कीस के अकॉर्डिंग हम देखते हैं, ठीक है। देखिए सर्वाधिक वन वाला क्षेत्र अगर बात करें दो हज़ार सत्रह के अकॉर्डिंग क्या था, तो मध्य प्रदेश था। दो हज़ार अगर हम बात करें इक्कीस के अकॉर्डिंग कौन सा है, तो आपका मध्य प्रदेश। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे दिया है उपयुक्त विकल्प में भारत वन स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार सत्रह के अनुसार अरुणाचल प्रदेश राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र वनों के अंतर्गत आता है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार सत्रह के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य मध्य प्रदेश। वन रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के अनुसार निम्न राज्यों राज्यों में वन क्षेत्र कितना है, तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक है, ये ध्यान रखिएगा। और हम बात करते हैं अगर क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग, सॉरी क्षेत्रफल कह रहा हूँ, प्रतिशत के अकॉर्डिंग, प्रतिशत के अनुसार जो है मैंने बताया था इसको क्या है, कौन सा राज्य आता है आपका, मिजोरम, ठीक है। और अगर वैसे क्षेत्रफल अकॉर्डिंग पूछे तो मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से मिलता है? ये आपका जो पूर्वी घाट है और ये पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट कहाँ पे आके मिलते हैं, मैंने बताया था इसको कहाँ पे मिलते हैं, तो नीलगिरी पहाड़ी पर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाए, नीलगिरी पहाड़ी पर। और नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी ध्यान रखिएगा कौन सी है, तो दोदा बेट्टा सबसे ऊंची चोटी है, दोदा बेट्टा। नीलगिरी पहाड़ी को ब्लू माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है। इसकी सबसे चोटी ऊंची चोटी जो है दोदा बेट्टा है और इस पे एक जनजाति निवास करती है, टोडा जनजाति, इसको भी ध्यान रखिएगा। कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियां हैं, कन्याकुमारी से, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कार्डमम पहाड़ी यानी इलायची की पहाड़ी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य हैं। भारत के तीन बड़े राज्य क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग पूछ रहा है, तो सबसे ज्यादा क्षेत्रफल किसका है, तो आपका राजस्थान का, उसके बाद मध्य प्रदेश का, उसके बाद आपका महाराष्ट्र का आएगा नंबर। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा एवं क्षेत्रफल के अनुसार बारहवां राज्य कौन सा है? तो आपका कौन सा है? बिहार है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा कौन सा बारहवां स्थान है बिहार का, ठीक है, बारहवां स्थान है, और किसके अकॉर्डिंग? क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग, और जनसंख्या के अकॉर्डिंग जो है बिहार है, तीसरा स्थान बिहार का। भारत के निम्नलिखित भागों में द्रविडियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? द्रविडियन प्रजाति तो हो जाएगा दक्षिण भारत में पाई जाती। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजाति समुदाय की पहचान नहीं की गई है? कहाँ पे नहीं की गई है? तो आपका हरियाणा में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर, हरियाणा में आपका जनजाति समुदाय नहीं है। तो वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली तथा पुदुचेरी में जनजाति समुदाय की पहचान नहीं की गई है। नेक्स्ट आपका भील जाति कहाँ पाई जाती है? भील जाति जो होती है आपका महाराष्ट्र में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। भील जनजाति आपका गुजरात में भी होती है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना सहित कर्नाटक, त्रिपुरा एवं राजस्थान में निवास करती है। निम्नलिखित में से जन निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं पूछा है, इसमें कौन सी सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, टोडा ये सही नहीं है। देखिए भील आपका गुजरात में, गद्दी हिमाचल प्रदेश में, कोटा आपका तमिलनाडु में, आपको टोडा ये केरल में नहीं पाई जाती है, अभी बताया था नीलगिरी पाई जाती है तमिलनाडु में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित नगरों में अलकनंदा एवं भागीरथी नदी कहाँ मिलती है? तो आपका कहाँ मिलती है? देवप्रयाग मिलती है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, अलकनंदा और भागीरथी, और यहीं से जो है गंगा, भागीरथी जो होती है गंगा कहलाती है। पॉइंट ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये, तो आपका ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र। देखिए ब्रह्मपुत्र की बात करते हैं, ये जब तिब्बत निकलती है मानसरोवर झील के पास से, तो यहाँ से जो है इसे क्या कहा जाता है? इसे यरलुंग जंगबो नदी कहा जाता है। और उसके बाद बात करते हैं ये यांगयाब दर्रे से, यांगयाब दर्रे से ये भारत में प्रवेश करती है और इसे क्या कहा जाता है वहां पे? तो दिहांग कहा जाता है। उसके बाद ये असम में पहुंचती है, तो असम में इसे क्या कहा जाता है? इसे इसे ब्रह्मपुत्र कहा जाता है असम में, असम में। उसके बाद ये जब पहुंचती है बांग्लादेश में, उसे यहाँ पे जमुना कहा जाता है। ये सारे पॉइंट आपको ध्यान होना चाहिए, ठीक है, मैं कई बार बताया उसके बारे में। नेक्स्ट आपका तेल नदी निम्नलिखित में निम्नलिखित नदियों में से किसकी सहायक नदी है? तेल नदी किसकी सहायक नदी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखते हैं, तेल नदी आपका महानदी की एक प्रमुख सहायक नदी है, या उड़ीसा राज्य की प्रमुख नदी है। महानदी की अन्य सहायक नदियों की बात करें तो शिवनाथ, जोंग, हंसदो, ईब, मांड आदि है। ये किसकी सहायक नदी है? तेल नदी, तो आपका महानदी की है।
अगला, निम्नलिखित में से कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। तो ऑप्शन डी गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, महानदी, कृष्णा तथा कावेरी, ये सब जो है आपका कहाँ पे गिरती हैं? ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। और किसका निर्माण करती हैं? जो डेल्टा का निर्माण करती हैं। और इधर जो नदियां गिरती हैं अरब सागर में एस्चुरी का निर्माण करती हैं, जैसे आपका लूनी, नर्मदा, ताप्ती। ये नर्मदा ताप्ती जहाँ के बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अरब सागर में गिरती हैं सारी नदियां और किसका निर्माण करती हैं? तो एस्चुरी का निर्माण करती हैं। निम्नलिखित में से गंगा नदी घाटी का कौन सी उपनदी है? कौन सा भाग निम्नलिखित में से गंगा नदी घाटी का भाग कौन सी उपनदी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। देखिए, उत्तरी कोयल झारखंड से बहने वाली एक नदी है जो सोन नदी की सहायक नदी है। उत्तरी कोयल ये आपको किसकी है? सोन की है। या सोन नदी के दाहिने तट पर मिलती है। सोन नदी दक्षिण भाग से गंगा नदी में मिलने वाली दूसरी सबसे बड़ी, यानी पहली कौन सी है यमुना और दूसरी कौन सी है तो सोन, जो पटना के पास गंगा में मिलती है। दक्षिण कोयल नदी झारखंड व उड़ीसा में प्रवाहित होती है। दक्षिण कोयल नदी उत्तरी कारो नदी के साथ मिलकर कोयल नदी के रूप में प्रवाहित होती है, जो उड़ीसा के राउरकेला के पास शंख नदी से मिलकर ब्राह्मणी नदी से के नाम से प्रवाहित होती है। बराकर नदी आपका दामोदर नदी की मुख्य सहायक नदी है, जो झारखंड के कोडरमा पहाड़ से मिलकर हजारीबाग से होते हुए दामोदर में मिलती है। दामोदर हुगली नदी से मिलती है। इस प्रकार बराकर, उत्तरी कोयल गंगा नदी घाटी की उपनदियां हैं, इसलिए आपका जो होगा एक से अधिक होगा। ठीक है, एक से अधिक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सोन और गंगा नदी का संगम बिहार के किस जिले में स्थित है? अभी आया था प्रश्न ये, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर पटना में। देखिए 2022 का ही प्रश्न है ये, लेटेस्ट प्रश्न है, पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे नहीं है? तो ऑप्शन सी उत्तरकाशी नहीं है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी आपका जो है सारी ये आपका उत्तरकाशी जो है किसकी आ, किसके किनारे है? तो ये आपका भागीरथी के है, ठीक है, भागीरथी नदी के किनारे है, ना कि गंगा से। बाकी फतेहपुर, भागलपुर, कानपुर गंगा नदी के किनारे स्थित है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? सबसे सूखा स्थान आपका इसमें क्या हो जाएगा? लेह हो जाएगा। सबसे शुष्क स्थान है ये लेह। सबसे कम वर्षा होती है यहाँ पे। अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित है, परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण करा अमृतसर और शिमला एक ही अक्षांश पर है, लेकिन उनके जलवायु में भिन्नता है। क्यों? क्योंकि ये ऊंचाई है, उनकी ऊंचाई में भिन्नता है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है। जो भारत में वर्षा होती है सर्वाधिक किस मानसून से प्राप्त होती है? सभी को पता होगा ये, ऑप्शन सी दक्षिण पश्चिम मानसून से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। आप लोग कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका दो मिट्टी यानी लो मिट्टी में निम्न मिट्टी का कौन सा कण मिलता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, सभी प्रकार के कण मिलते हैं इसमें आपका बालू कण, चिकना कण, पांसु कण। ऑप्शन क्या हो जाएगा डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जो आपका सामान्य दोमट मिट्टी है इसी को लो मिट्टी कहा जाता है। इसमें आपका 40% बालू के कण होते हैं, ठीक है, 40% बालू के कण, 40% इसमें मृतिका होती है और 20% इसमें क्या होता है आपका गाद होता है। ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। अगला, पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे अधिक पानी किसमें मिलता है? तो आपका चिकनी मिट्टी में मिलता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाए। चिकनी मिट्टी में जल धारण की क्षमता सबसे अधिक होती है, इसलिए पौधों को सबसे अधिक पानी इसी मिट्टी में मिलता है। चिकनी मिट्टी में आपका 50% से कम गाद होता है, 50% तक आपका मृतिका व बालू की कुछ मात्रा होती है। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। और ये जो है सबसे अधिक, ठीक है, जल धारण की क्षमता। निम्नलिखित नहर प्रणालियों में से किससे बिहार के के क्षेत्र में सिंचाई होती है? बहुत इंपॉर्टेंट है। बिहार में आपका त्रिवेणी नहर, पढ़ा चुका हूं उसके बारे में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और किस नदी से निकलती है? तो यह गंडक नदी के बाएं तट से निकलती है। ये पॉइंट भी आप ध्यान रखिएगा। यह पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है त्रिवेणी नहर। दिए गए कूट की सहायता से हरित क्रांति के घटक चुनिए। हरित क्रांति के घटक पूछ रहा है इसमें। हरित क्रांति के जनक किसे माना जाता है भारत में? तो एम एस स्वामीनाथन का मान, को माना जाता है। इसमें बात करते हैं उच्च उत्पादन देने वाली किस्म के बीज बिल्कुल सही है। सिंचाई, ग्रामीण विद्युतीकरण, ग्रामीण सड़कें सभी होगा इसमें शामिल। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक कृषि में उत्पादकता बढ़ाने का रास्ता है? कृषि में उत्पादकता बढ़ाने का रास्ता कौन सा है? तो हो जाएगा ऑप्शन ई, कुशल सिंचाई भी है, गुणवत्ता युक्त बीज भी है, कीटनाशकों का प्रयोग भी है और उर्वरकों का प्रयोग भी है। तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर होना चाहिए। हालांकि इंद्रधनुषी क्रांति संबंधित है तो आपका ऑप्शन डी उपयोग सभी से। देखिए हरित क्रांति से भी है, नीली क्रांति से भी और श्वेत क्रांति से भी। इन सब इन जो ये इंद्रधनुषी क्रांति चली थी, इन सब क्रांतियों पर निगरानी रखने के लिए चलाई गई थी। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। काली क्रांति का संबंध किससे है? तो काली क्रांति का संबंध सभी को पता होगा आपका कच्चा तेल से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, कच्चा तेल से। गुलाबी क्रांति आपका प्याज उत्पादन, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन, हरित क्रांति खाद्यान्न, लाल क्रांति आपका मांस और टमाटर, पीली क्रांति आपका तिलहन उत्पादन से। ये सब आपको पता होगा। अगला है, भारत का अधिकतम गेहूं उत्पादक राज्य, अधिकतम गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आपका उत्तर प्रदेश है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पंजाब। सबसे ज्यादा गेहूं कहाँ पैदा होता है? तो आपका उत्तर प्रदेश में होता है। भारत के किन राज्यों में गन्ना सबसे ज्यादा पैदा होता है? तो गन्ना के मामले में भी आपका जो है बिहार और उत्तर प्रदेश। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा 2020-21 में चतुर्थ अग्रिम अनुमानों के आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक गन्ना 8 राज्यों में इस प्रकार है। सबसे ज्यादा गन्ना आपका उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, महाराष्ट्र में, उसके बाद कर्नाटक, गुजरात, तमिलनाडु, बिहार, हरियाणा एवं पंजाब। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत के निम्न राज्यों में से किसे चीनी का कटोरा कहा जाता है? चीनी का कटोरा, तो उत्तर प्रदेश को चीनी का कटोरा कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है, केसर का उत्पादन करता है कौन? तो आपका जम्मू कश्मीर एकमात्र राज्य है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से नकदी फसल कौन सी नहीं है? नकदी फसल कौन सी नहीं है? तो आपका हो जाएगा ज्वार, ये आपका नकदी फसल नहीं है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगर हम बात करें खाद्यान्न फसलें, चावल, गेहूं, मक्का, मोटे अनाज, दलहन। गैर खाद्यान्न फसल की बात करें तो इसमें आपका तिलहन आता है, मूंगफली, रैपसीड, सरसों, रेशेदार कपास, आपका जूट, मेस्ता। और हम बात करते हैं बागवानी फसलें में आपका चाय, कॉफी, रबड़, अन्य में आपका गन्ना, तंबाकू, आलू। भारत के कौन से दो राज्य सबसे बड़े पैमाने पर लौह अयस्क से संपन्न है? सबसे बड़े पैमाने पर, तो आपका ऑप्शन बी मध्य प्रदेश और उड़ीसा। ऑप्शन बी, ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित लौह अयस्कों में से बैलाडीला में किसका खनन होता है? बैलाडीला की जो खान है इसमें किसका खनन होता है? तो आ जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर, हेमेटाइट। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, हेमेटाइट। ठीक है, बैलाडीला कहाँ पे है? तो आपका छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में है ये, छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिले में यह स्थित है। ठीक है, लौह अयस्क के लिए फेमस है ये। नेक्स्ट है, झारखंड में कोयला की सब आ, कोयला की खानें स्थित हैं, तो आपका झरिया में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर, इंपॉर्टेंट है ये, एनसीईआरटी में दिया तो ध्यान रखिएगा, झरिया में है ये। ठीक है, झरिया आपका जो है धनबाद जिले में स्थित है। अगला है, भूमिगत कोयले का दहन किस राज्य में होता है? भूमिगत कोयले का दहन ये आपका झारखंड में होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। देखिए 2022 का ही प्रश्न है ये, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। झारखंड के झरिया क्षेत्र में मुख्यतः क्या पाया जाता है? तो आपका मुख्यतः कोयला पाया जाता है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट आपका है, भारतीय कोयला उद्योग के निम्नलिखित समस्याओं पर विचार कीजिए। निम्न कोटि का कोयला एवं कोयला संचालन में संचालन में बाधा, धुलाई संस्थानों की उपयोग क्षमता में कमी, कोकिंग कोयला के आयात पर बढ़ती निर्भरता, कार्य संचालन कीमतें। इसमें पूछ रहा है कौन सी समस्या है। तो समस्याओं की बात करें तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बीस का राइट आंसर हो जाएगा, सभी होगा। ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत में सबसे पुराना तेल भंडार कहाँ पे है? सबसे पुराना तेल भंडार तो आपका डिगबोई असम में है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, डिगबोई असम में। हालांकि भारत में सर्वप्रथम तेल ऊर्जा संकट कब आया था? तो ये आपका आया था 1970 से 1980 के दौरान ये सर्वप्रथम तेल ऊर्जा संकट आया था। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। भारत में सर्वप्रथम भयानक ऊर्जा संकट आपका 1973 में पैदा हुआ था, जब तेल निर्यातक देश यानी ओपेक ने तेल की कीमतों में अकस्मात जो है चार गुना वृद्धि कर दी थी।
अगला, भारत में प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में थी। ये आपका 2011 में पूछा था, लेकिन दो हज़ार चौरानवे में पूछ रहा है। ऑप्शन सी 243 किलोग्राम तेल के बराबर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए बात करते हैं उन्नीस सौ चौरानवे भारत में प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत 244 किलोग्राम के बराबर थी, जो आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार था। ठीक है, इसको आप लोग जो है इग्नोर करिएगा, ये नहीं पूछा जाएगा। निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य भारत में सर्वाधिक और सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादक है? सर्वाधिक इसमें हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक सौर ऊर्जा मेरे ख्याल से इसको आप लोग देख लीजिएगा 2022 के नए डेटा के अकॉर्डिंग। ठीक है, नए डेटा के अकॉर्डिंग मेरे ख्याल से इसमें राजस्थान होगा। इस पे सिक्स टू नंबर का आप लोग जो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक है, सिक्स टू टू कमेंट जरूर करिएगा। नेक्स्ट है, भारत में राज्य विद्युत बोर्डों की वित्तीय रूढ़ता के निम्नलिखित कारणों पर विचार कीजिए। पहला है, कृषि एवं घरेलू उपभोक्ताओं को उत्पादन लागत से कम पर बिजली का विक्रय, प्रसारण एवं संवितरण हानियां काफी ज्यादा होती हैं। राज्य विद्युत बोर्डों के लिए वाणिज्यिक स्वायत्तता में कमी। राज्य सरकारों ने राज्य विद्युत बोर्डों के माध्यम से सामाजिक परिधान नीतियों को क्रियान्वित किया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, टिस्को संयंत्र किसके नजदीक स्थित है? तो आपका टाटा नगर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। टिस्को यानी Tata iron and steel company limited. यह जो है अब टाटा स्टील भारत की प्रमुख इस्पात कंपनी है। टाटा नगर आपका जमशेदपुर स्थित इस कारखाने की स्थापना 1907 में की गई थी। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, एनसीईआरटी में से लिया गया है प्रश्न, इंपॉर्टेंट है ये। बिहार में आपका डालमिया नहर किसके लिए प्रसिद्ध है? बिहार में जो आपका डालमिया नहर है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये आपका प्रसिद्ध है सीमेंट के लिए, सीमेंट के लिए प्रसिद्ध है, ये ध्यान रखिएगा, डालमिया। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित स्थानों में कहाँ तांबा उद्योग स्थापित है? तांबा उद्योग कहाँ पे है ये? खेतड़ी में, खे, खेतड़ी राजस्थान में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान के झुंझुनू जिले में है ये। राजस्थान का राज्य खेतड़ी बेल्ट किसके लिए प्रसिद्ध है? अभी पढ़ा था हमने, तांबा के लिए प्रसिद्ध है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज तो ऑप्शन सी राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना थी ये, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके माध्यम से आपका चार जो महानगर है आपके दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता, इनको जोड़ना था स्वर्णिम चतुर्भुज योजना। नेक्स्ट, भारत का 40% सड़क परिवहन होता है तो आपका राष्ट्रीय राजमार्ग से होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में से किस पर्वत श्रेणी को अटल टनल पार करती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये आपका ऑप्शन डी पीर पंजाल, उस समय चर्चा में था ये, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा पीर पंजाल। 2020 का प्रश्न है ये, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित नंबर की राजधानी ट्रेनों में से कौन सी अधिकतम दूरी तय करती है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए प्रश्न काल में आपका त्रिवेंद्रम, ये आपका 2011 का प्रश्न है, त्रिवेंद्रम राजधानी यात्री ट्रेन आपका 12,431 अधिकतम दूरी तय करती थी। भारत के सर्वाधिक तीव्र गति से चलने वाली ट्रेन आपका गतिमान एक्सप्रेस है। नेक्स्ट, कुरियर सेवा से प्रतिस्पर्धा के लिए भारतीय डाक विभाग ने द्रुत डाक सेवा कब आरंभ किया था? ये आपका जो स्पीड पोस्ट था ये कब आरंभ किया था? तो उन्नीस सौ छियासी में। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखिए, उन्नीस सौ छियासी में इसको शुरू किया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर, स्पीड पोस्ट है जो। अगला, भारत में सर्वप्रथम दूरभाष का प्रादुर्भाव कब हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट ये भी आपका जो है, ठीक है, ऐसा प्रश्न आपके उसमें बनते हैं। ये भारत में अठारह सौ पचास ईस्वी में सर्वप्रथम टेलीग्राफ सेवा कोलकाता और डायमंड हार्बर के बीच शुरू किया गया था। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं उन्नीस सॉरी अठारह सौ इक्यासी में इंग्लैंड की ओरिएंटल टेलीफोन कंपनी लिमिटेड ने भारत में कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास, अहमदाबाद तथा कराची में टेलीफोन एक्सचेंज स्थापित किए। अट्ठाईस जनवरी अठारह सौ बयासी को टेलीफोन सेवा की औपचारिक स्थापना की गई। अतः विकल्प के अकॉर्डिंग जो है कोई सही नहीं है। ठीक है, ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। पाट अंचल अवस्थित है, पाट अंचल ये आपका कहाँ पे? झारखंड में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बीस का राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। झुमरी तलैया आपने सुना होगा, झुमरी तलैया रेडियो पर गीतों की फरमाइश के लिए प्रसिद्ध है, किस राज्य में स्थित है? तो ये झारखंड में है। झुमरी तलैया झारखंड राज्य के कोडरमा जिले में यह स्थित है। ये पहले बिहार का हिस्सा था। क्षेत्रफल के अनुसार निम्नलिखित राज्यों का सही अवरोही क्रम क्या है? क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग पूछ रहा है तो हो जाएगा आपका इसके अकॉर्डिंग तो आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा, उसके बाद किसका नंबर आना चाहिए? उत्तर प्रदेश, उसके बाद आपका आंध्र प्रदेश, लास्ट में आपका बिहार आना चाहिए। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत के निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बड़ा जिला है? सबसे बड़ा तो ये आपका जो कच्छ का जिला है सबसे बड़ा है। आपका 2020 का प्रश्न है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े हम। असम का कुल मिलाकर कितने राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों से घिरा है? असम कुल मिलाकर कितने राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों से घिरा है? तो असम जो है आपका सात, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सात राज्य कौन कौन से हैं आपका? पश्चिम बंगाल, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा। ठीक है।
गद्दी, अभी हमने पढ़ा था गद्दी जो जनजाति है कहाँ पे, तो आपका हिमाचल प्रदेश में निवास करती है, ऑप्शन बी। बोडो निवास कहाँ करती है, तो बोडो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। देखिए बोडो जनजाति नृजातीय और बहुभाषी समुदाय है जो भारत के उत्तर पूर्वी गारो में पहाड़ियों में पाई जाती है। बोडो जनजाति। गारो कहाँ पाई जाती है, तो अभी हमने पढ़ा था गारो खासी जयंतियां कहाँ पे थी, तो ये आपका कहाँ पे, देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार गारो जनजाति आपका मेघालय, असम में मिजोरम तीनों राज्यों में पाई जाती है। असम में भी आपका, मेघालय में भी और मिजोरम में भी, इसलिए आपका एक से अधिक होना चाहिए इसमें। गंगा की जलोढ़ मृदा की गहराई भूमि सतह के नीचे लगभग, गंगा की जलोढ़ मृदा की गहराई भूमि सतह के लगभग आपका 6000 मीटर तक होती है, ऑप्शन ए। भारत की सबसे बड़ी वाह नदी कौन सी है? सभी को पता गंगा जो है सबसे बड़ी नदी है भारत की, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर। उसके बाद आप गोदावरी की लंबाई कितनी है? 1465, नर्मदा 1312, महानदी 851। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कौन सा? गंगा नदी के किनारे जो है इसमें सबसे बड़ा शहर कौन सा? तो आपका कानपुर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है, अभी बताया था प्रश्न, तो आपका पूछ रहा था किसका मानसरोवर, तो ब्रह्मपुत्र का भी है वहां पे, सिंधु का भी है, सतलज के भी है, तो ऑप्शन डी उपयुक्त में से सभी होगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र नदी आपका तिब्बत में मानसरोवर के निकट चेमा युंगदुंग हिमनद से निकलती है। तिब्बत में सतलज बात करें, तिब्बत की भी राजस्थान से निकलती है। सिंधु नदी की बात करें तो आपका मानसरोवर झील के निकट से निकलती है, इसलिए आपका सभी होगा। मानस नदी किस नदी की उपनदी है? मानस नदी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका जो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं, ऑप्शन डी। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बात करें कौन कौन सी? जयमोली, तिस्ता, कामेंग, सुबनसिरी, धनसिरी, बूढ़ी दियांग, दिसांग और कोपली है। ठीक है, ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में आपका सांगपो या सांगपो के नाम से जाना जाता है, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग के नाम से जाना जाता है, और हमने बताया था असम में ब्रह्मपुत्र के नाम से और बांग्लादेश में जमुना के नाम से इसे जाना जाता है। नेक्स्ट बात है आपका निम्नलिखित तुलना निम्नलिखित तुलना के आधार पर हिमालयी नदी की प्रायद्वीपीय नदी से तुलना करें। एनसीईआरटी में मैंने इसको करवाया था, इसमें पूछ रहा है कि जो है हिमालय नदी और प्रायद्वीपीय नदी की तुलना करना है। पहला इसमें अधिकांश हिमालयी नदियां बारहमासी है, जबकि अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियां वर्षा पर निर्भर करती हैं। बिल्कुल करेक्ट है ये। जो हिमालय नदियां होती हैं बारहमासी होती हैं और अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियां ये सिर्फ वर्षा पर निर्भर करती हैं। हिमालय नदी की ढाल पश्चिमी हिमालय नदी की ढाल प्रायद्वीपीय नदी की तुलना में अधिक खड़ा है। हिमालय नदी की ढाल प्रायद्वीपीय नदी की तुलना में अधिक खड़, बिल्कुल सही है। प्रायद्वीपीय नदी हिमालय नदी की तुलना में अपने रास्ते से अधिक क्षरण का कारण बनती है, ये आपका गलत है। तो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए और दो आपका करेक्ट है। देखिए 2022 का ही प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। हिमालय नदियां बारहमासी होती हैं जो हिमालय ग्लेशियर से जल प्राप्त करती है, जबकि जो प्रायद्वीपीय नदी होती है ये सिर्फ वर्षा पर निर्भर करती है। हिमालय नदी की ढाल प्रायद्वीपीय नदी की तुलना में अधिक खड़ा है। हिमालय नदी युवा नदी के उदाहरण है तथा प्रायद्वीपीय नदी की तुलना में अधिक क्षरण करती है। आपका जो कोशी वगैरह है क्षरण के लिए प्रसिद्ध है। कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? बहुत इंपॉर्टेंट है। भ्रंश घाटी से कौन सी बहती है? तो आपका नर्मदा नदी, नर्मदा ऑप्शन ए। नर्मदा विंध्य एवं सतपुड़ा के मध्य भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। कई बार बता चुका है। तो आपका सबसे पहले आपका जो है विंध्याचल हो जाएगा, फिर यहाँ से आपका नर्मदा नदी गुजरती है, उसके नीचे आपका कौन सा पर्वत है? तो ये आपका सतपुड़ा पर्वत है, वही बात हो रहा। उसके नीचे कौन सी नदी है? तो इसके नीचे आपका ताप्ती नदी है। ऐसे प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखिए। कभी पूछ लेता है कि नर्मदा और ताप्ती के बीच में कौन सा पहाड़ है, कौन सा है पर्वत श्रृंखला, तो आपका सतपुड़ा है। कई बार बताएं उसके बारे में। अगला, पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियां हैं। पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली पूछ रहा है, यानी इस साइड जो प्रवाहित होती हैं, तो आपका ताप्ती तो प्रवाहित होती है, नर्मदा प्रवाहित होती है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहला और दूसरा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो ये राप्ती नदी है, तो राप्ती नदी ये घाघरा की सहायक नदी है, घाघरा की सहायक नदी है जो आपका उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व दिशा में प्रवाहित होती है। अगला, कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर गुजरती है? कावेरी नदी कहाँ से गुजरती है? तो कर्नाटक से गुजरती है, केरल से गुजरती है, तमिलनाडु से गुजरती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कावेरी नदी पे ध्यान रखिएगा। कावेरी नदी पे कौन से हैं? तो आपका श्रीरंगपट्टनम, मत्स्य समुद्रम एवं श्रीरंगद्वीप, इस इसी पर है ये पॉइंट, आप भी ध्यान रखिएगा। सोन, नर्मदा तथा महानदी निकलती है, तो अब कहाँ से निकलती है? देखिए सोन और नर्मदा नदियों का उद्गम अमरकंटक से होता है, जबकि महानदी आपका धमतरी के सिहासा पहाड़ी से निकलती है, इसलिए आपका इसमें कोई नहीं होगा। अगर सिर्फ सोन और नर्मदा दिया होता तो अमरकंटक हम लगा सकते थे, लेकिन महानदी दिया तो महानदी जो है आपका ये आपका सिहा सिहावा पहाड़ी से निकलती है। दामोदर नदी निकलती है तो दामोदर नगर आपका आप, नदी छोटा नागपुर पठार से निकलती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, छोटा नागपुर पठार से निकलती है। निम्नलिखित में से कौन भूमि बंधित नदी है? भूमि बंधित नदी है, तो ये आपका जो लूनी नदी है ये आपका भूमि बंधित है। लूनी नदी अजमेर के दक्षिण पश्चिम में अरावली पर्वत से निकलती है और ये जो है कच्छ के रण में जाकर क्या हो जाती है? विलीन हो जाती है, यानी विलुप्त हो जाती है। अगला, निम्न नदियों में से सबसे अधिक नदी नदी पथ परिवर्तन किया जाता है।
सबसे ज्यादा आपका पथ जो है परिवर्तन किसके द्वारा, तो आपका जो है मार्ग परिवर्तित किया जाता है कोसी के द्वारा, इसीलिए इसे बंगाल का शोक कहा, सॉरी बंगाल कह रहा हूँ, बिहार का शोक कहा जाता है इसे, बिहार का शोक कहा जाता है इसे। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दामोदर, कोयल और सुवर्ण रेखा नदियां निम्नलिखित में से किससे निकलती हैं? दामोदर, कोयल और सुवर्ण रेखा नदी तो आपका छोटा नागपुर पठार से निकलती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। देखिए 2022 का ही प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट है, ये सब जो है लगभग लगभग 2022 में पूछे गए हैं। भारतीय मानसूनी मौसमी विस्थापन से इंगित है जिसका कारण, तो जगह ऑप्शन ए स्थल तथा समुद्र का विविधतापन, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, आम्र वर्षा बहुत इंपॉर्टेंट है। आम्र वर्षा देखिए, आम्र वर्षा क्या है? कर्नाटक एवं केरल के महीने, कर्नाटक एवं केरल में अप्रैल के महीने में तड़ित झंझावात के साथ होने वाली वर्षा को चेरी ब्लॉजम कहते हैं, जबकि मई महीने में होने वाली वर्षा को आम्र वर्षा कहते हैं, क्योंकि इस वर्षा से आम के फल पकने लगते हैं। बंगाल एवं असम में अप्रैल महीने में होने वाली तड़ित झंझा वर्षा को काल वैशाखी कहते हैं तथा अतः दिए गए विकल्पों में कोई उत्तर सही नहीं है। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। अगला, निम्न राज्यों में से किस राज्य में जाड़े के मौसम में बारिश होती है? जाड़े के मौसम में बहुत बार ये प्रश्न आ चुका है, बताया हूं कई बार, तो आपका शीत ऋतु में तमिलनाडु में बारिश हो, बारिश होती है। ऑप्शन बी, अक्टूबर नवंबर के महीने में आपका उत्तर पूर्वी मानसून यानी लौटते हुए मानसून से तमिलनाडु के तटों पर बारिश होती है। चेरापूंजी अवस्थित है, तो चेरापूंजी आपका मेघालय में है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब आपका प्राकृतिक आपदा दिया है और प्रदेश दिया है। बाढ़ कहाँ पे आता, भूकंप कहाँ पे आता, सूखा कहाँ पे आएगा और चक्रवात कहाँ पे आएगा। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, अगर सबसे ज्यादा सूखा की बात कर लेते हैं पहले, एक मिनट, बाढ़, बाढ़ कहाँ सबसे ज्यादा आएगा? तो बाढ़ आपका उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मैदानी क्षेत्र में आएगा। भूकंप कहाँ पे आएगा? तो हिमालय एवं गिरिपाद क्षेत्र में आएगा। अगर हम बात करते हैं सूखा कहाँ पे आएगा, तो सूखा आपका हो जाएगा मध्य पूर्वी भारत में, और चक्रवात कहाँ पे आएगा? तो झारखंड और तथा उत्तरी उड़ीसा में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी में क्या था, आप एक बार मिला लेते हैं। पहले का तीसरा, पहले का तीसरा बिल्कुल सही हमने लगाया था, पहले का तीसरा लगाया था। उसके बाद हमने बी का आपका पहला लगाया था, सही है। सूखा का ठीक है, और चक्रवात आपका झारखंड सही लगाया था। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, करेवास मृतिका जो जाफरान केसर का एक स्थानीय प्रकार है के उत्पादन के लिए उपयोग उपयोगी है, पाई जाती है। ये आपका जो है करेवास मिट्टी है, ये आपका कश्मीर हिमालय में पाई जाती है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसे करेवा मिट्टी भी कहा जाता है, करेवा मिट्टी कहा जाता है या विदूर मिट्टी भी कहा जाता है इसे। और ये किसके लिए उपयोगी होती है? ये केसर के लिए उपयोगी होती है।
रेगड़ या रेगुर, रेगुर जो है किसका नाम है? सभी को पता होगा, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी कहा जाता है। यह कपास के लिए उपयोगी होती है और इसे स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहा जाता है। दक्कन के क्षेत्र में पाया जाता है। रेगुर मिट्टी सबसे ज्यादा, तो आपका हो जाएगा option A Maharashtra, option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रेगुर का नाम तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी काली मिट्टी। मृदा अपरदन रोकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया प्रश्न है। मृदा अपरदन BPSC TRE वन में पूछा था, तो आपका वनरोपण, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गंगा के मैदान, गंगा के मैदान को डैश के रूप में वर्णित किया गया है, तो किसके रूप में? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन का हो जाएगा सी इसका correct answer, geosyncline, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2022 का प्रश्न है, इसको ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है, सभी को पता होगा पुरानी जो आपका मिट्टी होती है जलोढ़ मिट्टी उसे बांगर कहते हैं, नई को क्या कहते हैं? उसे खादर कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों द्वारा निर्मित है? कौन सी मिट्टी आपका नदियों द्वारा? तो जाहिर सी बात है जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का क्या प्रतिशत है? भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का क्या प्रतिशत है? देखिए अगर हम बात करते हैं वर्तमान की दृष्टि से, आपका पुराना प्रश्न है, हम वर्तमान के अकॉर्डिंग देखते हैं। यहाँ पे वन, देखिए वन रिपोर्ट क्या यहाँ से देखते हैं, 2021 के अनुसार जो है वन रिपोर्ट जो आई थी 2021 में, वर्तमान में वनावरण कितना है? इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है, तथा वन एवं वृक्षावरण कितना है? तो चौबीस दशमलव छह दो प्रतिशत है। गौरतलब है कि बिहार में आपका सात दशमलव आठ चार प्रतिशत, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। देखिए अगर टोटल बात करें वन एवं वृक्षावरण कितना है, तो टोटल आपका चौबीस दशमलव छह दो है। सिर्फ वनावरण पूछे तो इक्कीस दशमलव सात है, ठीक है, टोटल आपका चौबीस दशमलव छह दो है। और बिहार में कितना है तो आपका सात दशमलव आठ चार है। भारत में किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र सबसे घने पतझड़ वाले जंगल से घिरा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न बनता है। भारत में किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र घने पतझड़ वाले जंगल से घिरा हुआ है? तो आपका जो मध्य प्रदेश है ये, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। 2019 का प्रश्न है ये। देखिए वन सर्वेक्षण की स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के अनुसार दिए गए विकल्पों में पतझड़ वनों का सर्वाधिक विस्तार मध्य प्रदेश तथा उसके पश्चात छत्तीसगढ़ में है। ठीक है, नेक्स्ट है प्रतिशत अधिकतम वन क्षेत्र है, तो हो जाएगा आपका वर्तमान के अकॉर्डिंग आपका option C Mizoram, option C इसका राइट। सबसे ज्यादा अगर क्षेत्रफल में पूछे तो क्षेत्रफल में आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा, प्रतिशत में पूछे तो आपका मिजोरम हो जाएगा। भारत के किस राज्य में वन्य जीव अभ्यारण्य सबसे अधिक संख्या में, किस राज्य में वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे अधिक है? तो महाराष्ट्र में जो है वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे अधिक है। ठीक है, 2020 तक की स्थिति के अनुसार भारत में राज्यों में वन्यजीव अभ्यारण्य की सर्वाधिक संख्या महाराष्ट्र में 48 है, ये पॉइंट ध्यान रखिए। जबकि संघ अगर बात करें केंद्र शासित प्रदेश में तो आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह आएगा। अगला है समस्त विश्व में तेंदुओं की सर्वाधिक आबादी भारत में है, इसकी अनुमानित संख्या कितनी है? अनुमानित संख्या कितनी है? देखिए ठीक है, तेंदुओं की बात कर रहा है। Status of leopards in India 2018 के अनुसार भारत में लगभग आपका बारह हजार आठ सौ बावन, बारह हजार आठ सौ बावन, बारह हजार एक सौ बहत्तर से लेकर तेरह हजार पाँच सौ तिरपन के मध्य तेंदुआ होने के अनुमान है। अभी ध्यान रखिए, हाल ही में हिम तेंदुओं की गणना हुई है, हिम तेंदुओं की गणना हुई है, और तो हिम तेंदुओं की संख्या कितनी है, तो मैंने बताया था, इसको कमेंट बॉक्स में आप, आप लोग बताइए एक बार प्लीज कितना है हिम तेंदुओं की संख्या। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये करंट अफेयर का प्रश्न है तो पूछा जा सकता है। अगला, भारत की जनसंख्या विशेषताओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दशक में जनसंख्या की वृद्धि लगभग आपका 21 प्रतिशत की दर से हुई है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे की अपेक्षा 2001 में पुरुष व महिला साक्षरता का अंतर बढ़ गया है। देखिए ये 2001 के अकॉर्डिंग पूछ रहा है तो इसको हम इग्नोर करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम देख लीजिए, यहाँ पे आप लोग इसको देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। उन्नीस सौ इक्यानवे कितनी थी साक्षरता? बावन थी। दो हज़ार एक में आपका चौसठ थी। दो हज़ार ग्यारह में कितना है तो आपका तिहत्तर है, ठीक है, इसको आप देख लीजिएगा। अगला है, दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत था, तो आपका ऑप्शन बी इकतीस, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, इकतीस दशमलव दो। बाकी ग्रामीण की बात करें तो आपका अड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत था। नेक्स्ट आपका सारण सिंचाई नहर निकलती है, इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। सारण सिंचाई नहर आपका ये गंडक से निकलती है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगला है त्रिवेणी नहर, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो आप गंडक नदी से निकलती है, बिहार में है। भाखड़ा नंगल एक संयुक्त परियोजना है, तो आपका किसका है? तो आपका हरियाणा का है, पंजाब का है और राजस्थान का है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर। किस नदी पर है ये? सतलज नदी पर है। भाखड़ा नंगल बांध किस नदी पर बनाया गया? वही प्रश्न आ गया, देखिए सतलज नदी पर। किस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात है? अभी बताया था, पीछे आया था ना, शिव समुद्रम ये कावेरी नदी पर है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। शिव समुद्रम जलप्रपात ये आपका कहाँ पे है? कावेरी नदी पर है। पट्टी सीमा परियोजना निम्नलिखित में से किन नदियों के एकीकरण से जुड़ी हुई है? देखिए 2022 का प्रश्न है ये, ध्यान रखिएगा इसको। पट्टी सीमा परियोजना आपका हो जाएगा कृष्णा और गोदावरी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। हीराकुंड बांध तैयार किया गया है, तो हीराकुंड आपका महानदी पर है ये, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उड़ीसा में है। मैथन, बेल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये आपका आप सब जो है ये बराकर नदी पर है। अब बराकर नदी की बात करें तो ये दामोदर दामोदर की सहायक नदी है। नेक्स्ट है, कब पूछा गया था? दो हजार एक दो का प्रश्न है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी एक मीठे पानी की झील है? देखो 2022 में पूछा गया है, मीठे पानी की यहाँ पे पूछा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। निम्नलिखित में से कौन सी एक मीठे पानी की झील है? ये आपका वूलर भी मीठे पानी की है, लोकटक भी मीठे पानी की है, और चिल्का और सांभर यहाँ पे जो है किसकी झील है? तो सांभर और चिल्का ये आपका खारे पानी की झील है। चिल्का आपका उड़ीसा में है, सांभर आपका राजस्थान में है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखिए। वूलर आपका जम्मू कश्मीर में है, लोकटक आपका मणिपुर में है। भारत में कौन सा कृषि वित्त का स्रोत नहीं है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा नहीं पूछ रहा है तो ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, सभी आपका जो है कृषि वित्त के स्रोत है, इसमें नहीं पूछ रहा है इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। कृषि में युग्म पैदावार का आशय डैश को उगाने से है, युग्म पैदावार, तो ऑप्शन यह हो जाएगा ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विभिन्न मौसमों पर दो फसल उगाना, ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट आपका भारत में द्वितीय हरित क्रांति के संबंध में क्या सही है? द्वितीय हरित क्रांति के बारे में यहाँ पे पूछ रहा है। इसका लक्ष्य हरित क्रांति से पूर्व में ही लाभान्वित हो चुके क्षेत्रों में गेहूं एवं चावल के उत्पादन और उत्पादन में और वृद्धि करना नहीं। इसका लक्ष्य हरित क्रांति से अब तक लाभान्वित न हो सकने वाले क्षेत्र में बीज, पानी, उर्वरक तकनीक का विस्तार करना, बिल्कुल आपका क्या है ये सही है, ये तो आपका दूसरा सही है। तीसरा दिया इसका लक्ष्य हरित क्रांति के प्रारंभ में प्रयुक्त हो चुकी फसलों को छोड़कर अन्य फसलों के उत्पादन में वृद्धि करना, ये भी आपका गलत हो जाएगा। चौथा, इसका लक्ष्य पशुपालन, सामाजिक वानिकी तथा मत्स्य के साथ सस्य उत्पादन का समाकलन, ये आपका सही है। दूसरा और चौथा आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर। द्वितीय हरित क्रांति के बारे में यहाँ पे दिया है तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है, तो कौन सा नहीं है? तो गेहूं थोड़ी है नकदी, ये कैसे फसल है? तो ये आपका खाद्यान्न फसल है, गेहूं खाद्यान्न फसल है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आपका, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत में सर्वाधिक प्रगति की है। भारत में सर्वाधिक प्रगति किसमें हुई है? तो गेहूं में, क्योंकि हरित क्रांति से जो है सबसे ज्यादा प्रॉफिट जो है गेहूं को हुआ था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रमुख खाद्य फसल है, तो प्रमुख जो है खाद्य फसल चावल है। चावल के बाद दूसरे नंबर पर आपका गेहूं का नंबर आता है, ये पॉइंट आप जरूर जान रखिएगा। दूसरे नंबर पर आपका गेहूं आता है। भारत के चावल के कटोरे कटोरे क्षेत्र का नाम बताइए, तो option B Krishna Godavari delta क्षेत्र को भारत का चावल कटोरा कहा जाता है और ये आंध्र प्रदेश में होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं अगर हम देखिए, ठीक है, खेती के अंतर्गत क्षेत्र के अनुसार भारत में सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल कौन सी है? तो क्षेत्र के अनुसार पूछा है तो आपका चावल, ऑप्शन डी। आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार भारत में आपका 45.1 मिलियन हेक्टेयर कृषि क्षेत्र पर चावल, आपका 31.6 मिलियन हेक्टेयर कृषि क्षेत्र पर गेहूं उत्पादन किया जाता था। इस प्रकार कृषि क्षेत्र के अंतर्गत आपका प्रमुख खाद्य फसल कौन सा आपका चावल है जाएगा। भारत में कौन सी फसल सर्वाधिक क्षेत्र में बोई जाती है? तो इसमें मूंगफली दिया नहीं, मूंगफली और हमने ऊपर पढ़ा चावल होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा कपास उत्पादक कौन सा है? तो आपका महाराष्ट्र, ऑप्शन ए। गन्ने के उत्पादन में राज्यवार घटते क्रम, गन्ने के उत्पादन पूछ रहा है, देखिए पुराना प्रश्न है, तो वर्तमान की स्थिति की बात करेंगे तो आपका ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश सब ठीक है, उत्तर प्रदेश देखिए वर्तमान आपका उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, कर्नाटक, फिर गुजरात, फिर तमिलनाडु का नंबर आता है। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? तो आपका मूंगफली शुष्क भूमि में होती है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर। अगर पूछा जाए जो है किसकी फसल है, तो खरीफ की फसल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है खरीफ की फसल। ऐसे भी पूछा गया प्रश्न है, खरीफ का कौन सी है, जायद की कौन सी है, रबी की है, तो ये लोग ये सब जो है आप लोग ध्यान रखिएगा। भारत का सबसे बड़ा रबड़ उत्पादक, सबसे ज्यादा रबड़ आपका कहाँ पे होता है? तो केरल राज्य में होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो, केरल में सबसे ज्यादा रबड़ होता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य रबड़ के उत्पादन में अग्रणी है? तो आपका केरल है। ऑप्शन बी 2017 में पूछा गया था। भारत का सर्वश्रेष्ठ उत्पादक, भारत सर्वश्रेष्ठ उत्पादक एवं उपभोक्ता है, तो ये आपका हो जाएगा आपका दाल होना चाहिए इसमें। दाल का सर्वाधिक उत्पादन भी करता है, सर्वाधिक उपयोग भी करता है ये, ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर चाय बगान नहीं है? कहाँ पे चाय बगान नहीं है? तो आपका गिरनार पे नहीं है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गिरनार आपका गुजरात में है, वहां कहाँ चाय पाई जाती है। निम्न कॉफी उत्पादक क्षेत्रों में से कौन सा क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है? कौन सा कर्नाटक में नहीं पूछा है? तो आ जाएगा आपका ऑप्शन डी पुलनेज आप कर्नाटक नहीं है, बाकी आपका चिकमंगलूर, कुर्ग, बाबा बुदन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया है। बाबा बुदन पे आपका जो कॉफी बहुत पाई जाती है, कौन सी? अरेबिका कॉफी पाई जाती है, पूछा गया है प्रीवियस ईयर में, तो उसको ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले कॉफी के बीज आपका बाबा बुदन की पहाड़ी पर ही रोपित किए गए थे। अगला, भारत अपनी आवश्यकता से अधिक उत्पादन करता है, किसका करता है? तो आपका चाय का करता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चाय का करता है, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। अगर पूछा जाए यहाँ पे देखिए सबसे ज्यादा किसका करता है आपका चाय, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बस इतना ही ध्यान रखिएगा। भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य, सबसे ज्यादा पटसन कहाँ पे होता है? तो ये आपका पश्चिम बंगाल में होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत के राज्यों में से जूट उत्पादन के दृष्टि से बिहार का स्थान कौन सा है? तो बिहार उसमें दूसरे नंबर पर आता है, इंपॉर्टेंट है ये, बिहार आपका दूसरे नंबर पे। एल्युमिनियम का सबसे बड़ा, सबसे महत्वपूर्ण अयस्क, एल्युमिनियम का पूछा है यहाँ पे, तो बॉक्साइट 2022 का ही प्रश्न है ये, ऑप्शन इसका राइट है। बॉक्साइट जो है एल्युमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है। अगला, निम्नलिखित भारतीय राज्य में लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है, कहाँ पे लौह अयस्क नहीं है? तो आपका पंजाब में नहीं है, ऑप्शन डी। भारत किस राज्य में चांदी उपलब्ध होती है? तो चांदी जो है आपका राजस्थान में सर्वाधिक होती है, उसके बाद कर्नाटक में होता है, ये ध्यान रखिएगा, राजस्थान, कर्नाटक। निम्न खनिजों में से किस खनिज के उत्पादन में भारत विश्व में अग्रणी है? सबसे ज्यादा किसमें है आपका? देखिए अभ्रक का होगा, ठीक है, अभ्रक होगा यहाँ पे, 2019 के अब में अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक आपका ब्राजील, तांबा का सबसे बड़ा आपका चिली, जिप्सम का सबसे बड़ा उत्पादक आपका संयुक्त राज्य अमेरिका तथा लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक ऑस्ट्रेलिया है। ठीक है, यहाँ पे अभ्रक सही होना चाहिए। भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक अभ्रक उत्पादन करता है? तो आपका झारखंड में सर्वाधिक अभ्रक होगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। भारत में खनिज उत्पादन में समृद्धि राज्य पहचानिए। खनिज में सबसे ज्यादा आपका समृद्ध, इसका भारत में खनिज उत्पादन में समृद्ध राज्य पहचानिए। प्रश्नकाल में मूल्य की दृष्टि सबसे बड़ा खनिज उत्पादन राज्य आपका बिहार था। इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस के अनुसार मूल्य की दृष्टि से उपतटीय क्षेत्र के बाद छह खनिज उत्पादक राज्यों क्रमशः आपका छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल एवं बिहार। ये आपका जो है समृद्ध राज्य पूछा था। ठीक है, कोयला उत्पादन में राज्यवार घटता क्रम। कोयला उत्पादन में आपका बिहार, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल घटता क्रम, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाए। तो ये प्रश्न काल की बात करते हैं तो अविभाजित, ये आपका उन्नीस सौ निन्यानवे का प्रश्न है, इसलिए वर्तमान दृष्टि ध्यान रखिएगा छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड। कोरबा कोयला क्षेत्र अवस्थित है, कोरबा कहाँ पे है ये? तो आपका छत्तीसगढ़ में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पश्चिमी सिंहभूम में स्थित चिरिया की सबसे प्रसिद्ध विशेषता क्या है? इंपॉर्टेंट 2022 का प्रश्न है ये। चिरिया आ जाएगा ऑप्शन ए, लौह अयस्क खनन, ऑप्शन हो जाएगा ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये कहाँ पे है? तो ये झारखंड में है। किस खनिज से रेडियम प्राप्त होता है? तो पिच ब्लेंड से रेडियम प्राप्त होता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट होता है, भारत में पहला पन बिजली शक्ति केंद्र आरंभ हुआ था तो शिव समुद्रम, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, भारत में ऊर्जा उत्पादन एवं उपभोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें आपका सही नहीं है कौन सा? तो ऑप्शन सी, भारत में उत्पादित कुल व्यावसायिक ऊर्जा में गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत का योगदान एक प्रतिशत से कम है, ये आपका सही नहीं है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हालांकि भारत में कतिपय लौह इस्पात संयंत्र पश्चिमी घाट पश्चिमी तट से होकर आयोजित किए गए हैं। इस उद्योग की ऐसी स्थिति अवस्थिति का प्रमुख कारण क्या है? तो ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। गोवा एवं मध्य प्रदेश के कुछ भागों में उत्तम श्रेणी के लौह अयस्क निक्षेपों का मिलना तथा इस क्षेत्र में इस्पात निर्यात की तुलनात्मक सुविधा है, इसी वजह से। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत में कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं और उनकी कुल लंबाई कितनी है? ये आपका पुराना प्रश्न है, पुराना प्रश्न है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। भारत में सबसे पहले रेल मार्ग तैयार हुआ तो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए अठारह सौ तिरपन में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बड़ी लाइन की दो पटरियों के बीच की दूरी कितनी होती है? दो पटरियों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होता है साढ़े पांच फीट, ऑप्शन बी।
मार मुगाव पत्तन स्थित है, ये इंपॉर्टेंट है। मार मुगाव कहाँ पे है ये? तो आपका गोवा में है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर, गोवा में। भारत का तेरहवां प्रधान बंदरगाह किस राज्य में अवस्थित है? भारत का तेरहवां प्रधान बंदरगाह कहाँ पे है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, महाराष्ट्र में है। अगला, सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी स्थित है, ये कहाँ पे है? तो आपका गुड़गांव में है। Option C, Sultanpur bird sanctuary, ठीक है, हरियाणा में है। अंटार्कटिका में भारत के तृतीय शोध केंद्र का नाम क्या है? तो ये आपका नाम क्या है इसका? Option A Bharati. Option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है? कहाँ पे प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है पूछ रहा है, तो आपका कैम्बे की खाड़ी में नहीं पाई जाती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बस इतने ही प्रश्न थे इसमें, आपका टोटल एक सौ पैंसठ प्रश्न थे ज्योग्राफी के, हमने सारे प्रश्नों को कवर कर लिया है। ठीक है, वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.